नमस्कार आप सभी को, स्वागत है BankNifty Super Strategy के टेस्टिंग थ्री में। आज तीसरा दिन है टेस्टिंग का। पहला दिन कंप्लीट हुआ, दूसरा दिन कंप्लीट हुआ, दोनों दिन प्रॉफिट मिला। तीसरा दिन आज जो दिन था, आज हम लोग कोई भी ट्रेड नहीं लिए। क्यों नहीं लिए, चार्ट में जाएंगे, बताएंगे क्यों नहीं लिया, ठीक है। जाने के पहले सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूं, कल के वीडियो में बहुत सारे कमेंट आए थे। कमेंट के माध्यम से एक पहला कमेंट ये था, उसका मैं आंसर दे देना चाहता हूं। पहला कमेंट ये था कि सर ये तो 15 मिनट का स्ट्रैटेजी है। सर मैं आपको ये बताना चाहता हूं, बिल्कुल ये 15 मिनट का स्ट्रैटेजी है, पर मार्केट में क्या होता है ना सर, जो इजी स्ट्रैटेजी रहता है ना वो इंसान यूज नहीं करता, जो कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रैटेजी रहता है ना वो यूज करता है और मतलब end of the day loss करके निकलता है मार्केट से। तो हम लोग ये जो मुहिम आत्मनिर्भर, मिशन आत्मनिर्भर इसलिए स्टार्ट किए कि हम लोग स्ट्रैटेजी को सिखाए, उसके बाद एक हफ्ता तक टेस्ट करें। एक हफ्ता तक टेस्ट करने के बाद मैं रिजल्ट लेके आऊंगा कि ये कितना दिन चला, कितना दिन नहीं चला, क्योंकि एक हफ्ता में मार्केट अपना हर रंग दिखा देता है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को मैं ये बोला था कि आप पेपर ट्रेडिंग करिए, उसके बाद जब अच्छा पकड़ बन जाएगा फिर छोटे लॉट से ट्रेड करना स्टार्ट कीजिए। मैं चाहता तो ये भी कर सकता था कि वीडियो लाऊं, स्ट्रैटेजी का आप लोगों को दिखा दूं और उसके बाद आप लोग ट्रेड कीजिए नहीं कीजिए, मेरे को उससे कोई लेना देना नहीं था। और फिर सेकंड कमेंट मुझे ये मिला, देखिए करना चाहता तो ये सब हम लोग कर सकते हैं, पर एक अगर मिशन आत्मनिर्भर अगर आप लोगों के लिए कुछ लेके आया हूं तो मुझे नहीं लगता है ऐसे कुछ करके मतलब आपका समय मेरा समय बर्बाद करके कोई भी हम लोग को फायदा मिलेगा। और दूसरा कमेंट ये था कि कल तो सर आपके स्ट्रैटेजी के हिसाब से रेंज बाउंड था, आपको ट्रेड ही नहीं लेना चाहिए था। तो सबसे पहले कल का जो ये डाउट था मैं इसको पहले क्लियर करता हूं। मैं पहले क्या बोला था कि सबसे पहले पहला कैंडल बनेगा, अगर ऐसे कैंडल बनता है यानी कि अगर मदर कैंडल के अंदर दूसरा और तीसरा कैंडल अंदर अगर आया तो हम लोग उस दिन ट्रेड नहीं लेंगे, यही मैं बोला था। आप अगर ये वीडियो टेस्टिंग वीडियो है, अगर आप स्ट्रैटेजी का वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के सबसे पहला वाला लिंक में मैं दे दिया हूं स्ट्रैटेजी का वीडियो, वो एक बार आप देख के आ जाइए तब अच्छे समझ पाइएगा। मैं क्या बोला था, पहला कैंडल यानी कि 9:15 का जो कैंडल बनेगा 5 मिनट का, वो अगर बड़ा बन गया और उसके अंदर दो छोटा कैंडल अगर आ गया तो हम लोग उस दिन ट्रेड नहीं करेंगे, वो एक रेंज बाउंड मार्केट बोलते हैं, ठीक है, ये मैं बोला था। अब जो सज्जन थे वो मुझे बोले कि शायद कल का मार्केट रेंज बाउंड था, आप क्यों ट्रेड लिए? तो मैं आपको बताना दि, दिखा देता हूँ। आज का मार्केट क्या है, 15, कल है 14, कल 14 था ना, कल हम लोग देखेंगे 14, 9 15, 9 20, ये 9 25, तीन कैंडल हुआ। तो first candle, second candle, third candle. अब श्रीमान जी आप देखिए फर्स्ट कैंडल का लो क्या है, 32, ऊपर देखिए 33,211। अब थर्ड कैंडल का लो कितना है, 33,207। थर्ड कैंडल का लो फर्स्ट कैंडल से नीचे है कि ऊपर है?
इसीलिए मैं बोलता हूं अच्छे से वीडियो देखिए, क्योंकि हम लोग वीडियो बनाने के पहले दस बार उसको देखते हैं, समझते हैं, उसके बाद आप तक लेके आते हैं, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, मतलब आज का स्ट्रैटेजी टेस्टिंग स्टार्ट करते हैं। आज का मार्केट ओपन हुआ कहीं ना कहीं नाइन फिफ्टीन यहाँ पे। इसके ऊपर मैं, मैं क्या बोला था, हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर दीजिए। मतलब जो तीन कैंडल होगा ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तीनों कैंडल का जो हाई होगा उसमें एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर दीजिए और तीनों कैंडल का लो में हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट कर दीजिए। हम लोग का एजम्पशन क्या था, first candle, second candle, third candle. अगर इसके अंदर में दो कैंडल बना तो उस दिन क्या करना है, हम लोग को ट्रेड नहीं करना है, ट्रेड नहीं करना है। अब देखिए अगर मैं रहता, मैं तो ट्रेड नहीं लिया, यहां पे जो ट्रेड लेता वो मार्केट में लॉस खाता, यहां जो ट्रेड लेता वो मार्केट में लॉस खाता। परफेक्ट काम किया। देखिए जो नहीं ट्रेडिंग करना भी एक ट्रेडिंग करना है, ठीक है। तो यही इसीलिए बोलते हैं जो स्ट्रैटेजी इतना टेस्ट कर रहे हैं ना, वो आपकी भलाई के लिए कर रहे हैं हम लोग, ताकि आप मतलब बाजार में आके अपना पैसा ना गवाए, ठीक है। तो फिर हम लोग कल फोर्थ और फिफ्थ दो दिन और बचा है टेस्टिंग का, देखते हैं, उसके बाद जस्टिफिकेशन रिपोर्ट लेके आएंगे BankNifty का सुपर स्ट्रैटेजी का, इस स्ट्रैटेजी के ऊपर, ठीक है। तो चलिए शुभरात्रि, कल फिर मिलेंगे टेस्टिंग फोर में। तब तक आप स्वस्थ रहिए और BankNifty को ट्रैक करते रहिए। अगर स्ट्रैटेजी वीडियो नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है स्ट्रैटेजी वीडियो का, एक बार देख लीजिएगा। चलिए शुभरात्रि।
Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.